Hello friends, NIOS class tenth vocational subject का ये BEAUTY CULTURE AND HAIR CARE का Question Paper है ये। इसमें टोटल 21 क्वेश्चंस आएंगे, 7 प्रिंटेड पेजेस में है ये, ठीक है। आपको ये देखना होगा और जब आपको Question Paper मिलेगा तो आपको सबसे पहले ये इंश्योर कर लेना होगा कि इसमें 21 क्वेश्चन 7 प्रिंटेड पेजेस हैं, ठीक है। उसके बाद आपको अपना रोल नंबर लिखना होगा, ठीक है। इस सब्जेक्ट, इस मतलब ये जो Question Paper है इसका कोड और सेट ए है, ठीक है। यहाँ पर day and date of examination mention करना होगा। यहाँ पर दोनों जगह सिग्नेचर होंगे जो आपके क्लासरूम में टीचर आएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर इंस्ट्रक्शन में वही बताया गया कि आपको रोल नंबर लिखना होगा Question Paper में, आपको इंश्योर करना होगा कि जो क्वेश्चन यहाँ पर मेंशन है ऊपर जो कि कितने 21 और 7 प्रिंटेड पेजेस ये होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद कह रहे हैं कि एमसीक्यूज में जो ऑप्शन है सिर्फ एक ऑप्शन सही है वही आपको लिखना है। फोर्थ में कह रहे हैं कोई भी मार्क आप नहीं लगाओगे आंसर बुक में, ना ही अपना रोल नंबर लिखोगे। अगर ऐसा करते हुए पकड़े गए तो आप एग्जाम से डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, ठीक है। आपको आंसर बुक में सिर्फ और सिर्फ इस Question Paper का कोड और सेट लिखना होता है और कुछ भी नहीं लिखना होता है, ठीक है। और फिर इसमें कह रहे हैं कि answer for all questions including matching true false हो गया, फिलअप्स हो गया, are to be given in the answer book only, मतलब सिर्फ आंसर लिखोगे उसमें, बाकी कुछ भी नहीं लिखना आंसर बुक में, ठीक है। अब वही चीज़ यहाँ पर हिंदी में मेंशन कर रखा है। नेक्स्ट आपका जो है Question Paper यहाँ से स्टार्ट होता है। अब इस Question Paper में ध्यान से देखो, 1.5 घंटे का पेपर होता है, वन, वन एंड हाफ आवर्स का, 30 मार्क्स का Question Paper होता है, सारे क्वेश्चन कंपलसरी है। तो पहला जो क्वेश्चन आप देखोगे यहाँ पर फिलअप्स है, ठीक है। 4 फिलअप्स आएंगे 4 नंबर के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। यहाँ पर कह रहे हैं ट्रू फॉल्स बता दो। ट्रू फॉल्स जो है 3 आएंगे, ठीक है, 3 नंबर के। उसके बाद चूज द करेक्ट ऑप्शन आएगा, मतलब एमसीक्यू समझ सकते हो आप, 3 एमसीक्यूज आएंगे, एक एमसीक्यूज यहाँ है, बाकी 2 आप यहाँ से देख सकते हो, 2 एमसीक्यूज ये रहा आपका, ठीक है। और 10th क्वेश्चन में एमसीक्यूज हो गया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर वेरी शॉर्ट आंसर टाइप है, मतलब कुछ वर्ड्स में आपको आंसर लिखने हैं जो कि 4 क्वेश्चन आएंगे, तो 4 क्वेश्चन आप यहाँ देख सकते हो। उसके बाद आपका नेक्स्ट है शॉर्ट आंसर टाइप है, 2 नंबर क्वेश्चन है, 5 क्वेश्चन आएंगे यहाँ पर, 2 क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिख रहा है। उसके बाद बाकी के 3 क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, 5 ये हो गए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो आएगा यहाँ पर, उसमें आपको इस क्वेश्चन को ब्रीफली एक्सप्लेन करना है, मतलब 100 वर्ड्स, अ, 80 से 100 वर्ड्स मान लो आप, ठीक है। 2 क्वेश्चन करने हैं 3 नंबर के, 3 3 6 नंबर के हैं, ठीक है। इस तरह से आपका ये Question Paper था। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।